Indian Media Book के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करें।
हेलो।
सर गुड मॉर्निंग, कैसे हैं सर?
हाँ, मैं ठीक हूँ, बताइए।
अ, सर जो I M A के बारे में अभी क्या लेटेस्ट अपडेट है सर?
तो ये कुछ नहीं, जो परसों अखबार में आया है, जैसे मैंने बताया था, वो सिर्फ अखबार में हमने प्रोसीजर के बारे में बताया था और वो लोग जानना चाह रहे लाइकली क्लेम क्या आएगा और ये के बारे में बताया था।
जी।
लेकिन जो क्लेम का एप्लीकेशन का कौन सा डेट होगा वो भी बताना है हमने, अभी बताएंगे।
हम्म। जी।
उसमें मेजर मुद्दा एक ही रुका हुआ है।
जी हाँ।
हाई कोर्ट में भी पीछे जब पिछली हियरिंग में हुआ था कि आधार इस्तेमाल करने का हमें केंद्र सरकार की परमिशन चाहिए।
जी हाँ।
तो हाई कोर्ट ने भी आदेश दिया था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो वकील थे उनको कि भाई आप बताइए और इसका दिलवाइए, क्योंकि इसके बिना जो है हजारों लोगों का अर्जी लेना पड़ेगा तो उसी में गड़बड़ हो जाएगा, तो उसके लिए चाहिए। तो बीच में क्या हो गया, ये कोविड वगैरह के चक्कर में सभी का ध्यान इस पे चला गया है।
जी हाँ। जी।
शायद वहां पे भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में जो सभी मिनिस्ट्रियां हैं अब हेल्थ पे ही ज्यादा काम कर रही, तो ये थोड़ा जरूर हुआ होगा।
जी। हम्म हम्म।
मेरी उम्मीद है कि दस पंद्रह दिन में शायद वहां से आ जाएगा।
अच्छा।
बाकी हमने यहाँ पे अपनी तैयारी कर ली और मेरे बताने का मकसद ये था कि जो अब हमारी नई प्रोसेस क्या रहेगा, उसमें दो तीन चीजें मैंने और डाली थी पुराने से, जैसे कि भाई बैंक से एक रुपए का ट्रांजैक्शन अगर आप करके दे देंगे
जी हाँ। हम्म।
तो भी क्या है, हम उसको आपका आइडेंटिफिकेशन का ऑथेंटिकेशन मान लेंगे। वो क्यों आया, क्योंकि जैसे कुछ लोगों ने बताया कि जी हम बाहर देश में रहते हैं, हमारे पास आधार नंबर तो है, लेकिन हमारा जो मोबाइल नंबर है आधार से लिंक नहीं है, तो हम ओ टी पी पे बैठ के हम आधार का एप्लीकेशन फाइल नहीं कर सकते।
हाँ। हाँ। अच्छा।
तो हमने क्या किया था कि भाई आधार का एप्लीकेशन या तो आप यहाँ पे बैंगलोर वन केंद्र पे आके अंगूठा लगा के कर दो, और आपको यहाँ नहीं आना है तो आप कहीं पे भी बैठ के अपना मोबाइल से ओ टी पी पे कर दो।
जी हाँ। जी। जी हाँ। जी।
लेकिन उन्होंने कहा कि हमारा मोबाइल ही लिंक नहीं है और हम चूंकि बाहर देश में हैं, मोबाइल लिंक कराने आ नहीं सकते।
हम्म हम्म।
अगर अपने ही देश का हो तो उसको कह सकते हैं कि भाई अपना कहीं भी आधार सेंटर में जाके मोबाइल लिंक करा ले, ठीक है।
जी हाँ। जी हाँ।
तो फिर उसको बहुत सोच के हमने सोचा कि जो उन्होंने अपना बैंक अकाउंट दिया था I M A को, जिससे उन्होंने पैसा ट्रांसफर किया था या उन्होंने पे आउट रिसीव किया था, तो वो बैंक अकाउंट का डिटेल हमारे पास है उसमें।
जी। जी हाँ।
तो अगर वो उसी बैंक अकाउंट से एक रुपया ट्रांसफर करते हैं हमारे बैंक अकाउंट में, ठीक है, तो वो जब ट्रांसफर करेंगे तो जब भी हम पैसा ट्रांसफर करते हैं यू टी आर नंबर आता है, ट्रांसफर नंबर आता है, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो वो अगर हमारे सॉफ्टवेयर में डाल देंगे तो हमने ऐसा सिस्टम अब बिल्ड किया है कि फिर उनका बैंक अकाउंट नंबर हमें मिल जाएगा, ठीक है, कि किस बैंक से आया।
जी। अच्छा। हम्म हम्म।
तो उससे हम ये कर लेंगे कि भाई ठीक है, अगर इसने इस व्यक्ति का इस बैंक अकाउंट पे एक्सेस है, जो बैंक अकाउंट इसने I M A में यूज किया था, तो इसका मतलब ये यही व्यक्ति है, ठीक है।
जी। हम्म हम्म। जी हाँ।
तो हम ऐसे लोगों के क्लेम ले लेंगे, लेकिन क्लेम उनको देने से पहले, ठीक है, क्लेम तो ले लिया हम, लेकिन क्लेम को पैसा उनको देने से पहले जितना भी होगा, तब हम ये कह रहे हैं कि तब वो आके हमें आधार पे ऑथेंटिकेशन करें बायोमेट्रिक पे, ठीक है।
हम्म। जी।
तो उसमें तो चार पांच महीने लग जाएंगे, तब तक तो वो आ ही सकते हैं।
जी हाँ, जी हाँ, हाँ।
तो ये दो तीन चीजें जो हमने नई डाली थी, तो जिससे कि मुझे लगा कि भाई जो पिछली बार हमने जब एप्लीकेशन का ड्राफ्ट खोला था, उसके बाद कुछ लोगों के फीडबैक आए थे हमारे वेबसाइट पे सवाल और ये,
जी। जी। हम्म हम्म।
तो उसके बेसिस पे हमने कहा कि भाई ठीक है, इन सवालों का जवाब तो निकालना है, तो निकाला आपने, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो हमारे हिसाब से ये हो गया था। तो उद्देश्य यही था बताने का कि लोगों को पता लग जाए। आ, तो ये है। बाकी डेट हम अभी आ, मुझे लगता है दस पंद्रह दिन में बता पाएंगे, क्योंकि ये जो दिक्कत आ रही है, ये जो इसके कारण अब कह रहे हैं कि लॉकडाउन धीरे धीरे खुल रहा है और और मिनिस्ट्रियां तैयार हो रही हैं करने के लिए, तो उम्मीद यही है कि हमें जैसे ही परमिशन मिल जाएगा, बाकी तो हम ऑलमोस्ट अपनी तैयारी कर चुके हैं और उस समय को लेकर हमने और सुधारा है व्यवस्था को ना, कि जिससे
जी। हाँ, तो लोगों को क्या हुआ ना सर कि कंफ्यूजन क्या हो गया कि लोग सोचे अभी ही हमको बैंगलोर वन और कर्नाटका वन में जाना है।
नहीं, अब ये मैं क्या बताऊं, इतने भोले लोग हैं कि जो है
तो बहुत लोग बहुत लोग जाने भी लगे और जाके बोले अरे वहाँ कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो इसीलिए मैं सोचा आपसे थोड़ा क्लियरिटी लेके इन तक पहुँचा दूँ कि अभी जाना नहीं है। तो सर ऐसा है कि जब भी जाना होगा तो उसकी तो पूरी आप पहले से इन्फॉर्मेशन देंगे।
हाँ, अरे रे बहुत ज्यादा देंगे, मतलब हम पूरा एक जैसे एडवर्टाइजमेंट पब्लिसिटी सभी अखबारों में देंगे, सभी जहाँ पे भी पॉसिबल हुआ तो टीवी में स्क्रॉल दिलवाएंगे, रेडियो पे कहलवाएंगे।
जी। हम्म हम्म।
हमने जैसे कहा कि इंडिविजुअल लोगों को फोन करके बताएंगे, सबके फोन नंबर है हमारे पास, ठीक है, फोन करके बताएंगे।
जी। जी हाँ।
हो सका तो उनको एक हम उनके जो एड्रेस हैं, नोन एड्रेस, उन पे चिट्ठी डाल के बताएंगे। मतलब हम हर तरह का करना चाहेंगे।
जी जी।
वो जिसमें अगर भाई पचास परसेंट लोगों के पास चिट्ठी पहुंच जाएगी अगर, तो बाकी हम ये सोचते हैं कि पचास परसेंट को वर्ड ऑफ माउथ से पता चलेगा, पचास परसेंट को फोन पहुंच जाएगा तो पचास परसेंट को वर्ड ऑफ माउथ से पता चलेगा, फिर भाई बीस परसेंट लोग अखबार पढ़ लेंगे तो वो दूसरों को बताएंगे।
हम्म। जी हाँ।
तो हम तो वो पूरा करेंगे।
जी।
फिर आप जैसे चैनल्स हैं उनको व्हाट्सएप उनको सब पे भेजेंगे। ऐसा नहीं होगा कि खोल दिया हमने जैसे कि क्या, ऐसा नहीं करेंगे।
हाँ, तो सर अभी अभी के लिए एक फाइनल मैसेज दीजिए कि लोगों को अभी क्या करना चाहिए, क्या क्या इंतज़ार, क्योंकि लोग पैनिक ना हो कि आप आराम से बैठिए, जब तक दूसरा इन्फॉर्मेशन आपके तरफ से नहीं आएगा कहीं नहीं जाना है। यही मैसेज है ना सर अभी?
नहीं, मतलब यही यही बिल्कुल अभी पैनिक ना बिल्कुल ना हो और कोई टाइम नहीं निकला है। हम बाकायदा अच्छी तरह से बता के टाइम देंगे, तीस दिन का टाइम देंगे और हर तरह के सिचुएशन के लोगों को उसमें कोई दिक्कत ना हो उसके लिए एप्लीकेशन बनाया गया है।
जी जी।
और सिर्फ अपने जो डॉक्यूमेंट हैं जो भी मिनिमम, उसको भी हम मिनिमाइज करते जा रहे हैं दिन पे दिन डॉक्यूमेंट्स को।
हम्म। जी हाँ।
तो जो भी मिनिमम रहेंगे वो थोड़ा मांगेंगे हम, जिससे कि भाई आ, खाली थोड़ा बहुत जो बोगस या ऐसे ही कोई आलतू फालतू व्यक्ति किसी का लेके क्लेम ना डाल दे, ऐसे कुछ डॉक्यूमेंट रखेंगे।
जी हाँ। तो सर आ, ये बताइए कि ये लॉकडाउन में कुछ और नया डेवलपमेंट, मतलब I M A की तरफ से कुछ और नई प्रॉपर्टी और कुछ पता चला क्या सर?
आ, थोड़ा तो हुआ है काम।
जी
प्रॉपर्टी में क्या है कि जो हमारे फॉरेंसिक ऑडिटर हैं सी बी आई की तरफ से तो हमें कोई ऐसी नई चीज नहीं आई है।
जी।
फॉरेंसिक ऑडिटर ने थोड़ा बहुत बताया है, लेकिन वो जो उन्होंने बताया है उसकी ग्राउंड पे जांच होनी होती है, क्योंकि वो कागज को देख के बताते हैं।
जी हाँ। अच्छा।
तो वो अब इनका इंफॉर्मेशन जाएगा सी बी आई के पास।
हम्म हम्म।
उन्होंने दो तीन दिन पहले लॉकडाउन के बाद उन्होंने दिया है हमें, क्योंकि वो लोग भी बंद हो गए थे, उनके दफ्तर भी बंद हो गए।
हम्म हम्म।
तो अब उसको लेके पता चलेगा। और दूसरा, हमने हाई कोर्ट में जैसे कहा ही था कि भाई जो इन्होंने इनकम टैक्स दिया है,
जी।
वो जो साठ सत्तर अस्सी करोड़ रुपए इनकम टैक्स दिया हुआ है इतने सालों में, या सौ सवा सौ करोड़ रुपए दिया है,
हम्म हम्म।
उसको हम चाहते हैं कि वापस क्लेम करें, क्योंकि हमने हमारे फॉरेंसिक ऑडिटर के भी वर्दी के हिसाब से इन्होंने कोई इनकम वाला काम तो किया ही नहीं।
हम्म।
इन्होंने एक का डिपॉजिट लेके दूसरे को दे दिया इनकम के रूप में। तो ये झूठे क्लेम थे उनके, उनकी कोई बिजनेस एक्टिविटी नहीं थी।
जी हाँ। हम्म हम्म।
तो इसलिए ये जो उन्होंने पैसा दिया है सरकार को झूठे क्लेम बनाने के लिए, वो इनकम टैक्स नहीं है, इनकम तो थी नहीं, तो वापस आना चाहिए।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो वो जो मामला है वो थोड़ा सा बताया जाता है कि थोड़ा लीगल भी रहेगा उसमें, लेकिन हमने उसकी शुरुआत कर दी है।
हम्म। अच्छा।
हमने हाई कोर्ट में बताया था, फिर हमने अब इनके इनकम टैक्स वालों को चिट्ठियां लिखनी चालू कर दी, तो उधर से कुछ पैसा आने का है।
जी हाँ जी। हम्म हम्म। अ,
आ, जी
जी सर, आपने एक चीज़ और शायद अ, पेपर में जो देख रहा था मैं, आर्टिकल में लिखा है कि अगर जिन लोगों को पूरा प्रिंसिपल अमाउंट और प्रॉफिट ले चुके हैं, अगर उनको थोड़ा अलग किया जाए तो जो लोग हैं अभी उनको ज़्यादा परसेंटेज मिल सकता है, ऐसी कुछ बात हुई क्या सर?
हाँ, नहीं, ये दो तीन पॉसिबिलिटी है कि अगर जिसका पैसा जो प्रिंसिपल अमाउंट देना है लोगों का, वो तो तकरीबन उनतीस सौ करोड़ है, ठीक है, जो फॉरेंसिक ऑडिट ने हिसाब लगा के बताया।
जी। जी। हम्म हम्म।
उसमें से अगर हम जो घटा दें वो पैसा जो जो उनको प्रॉफिट के रूप में गया है, उसको हम ये कह लें कि नहीं तुम्हारे को चला गया है, किसी भी रूप में गया है, उसको तो गया प्रॉफिट के रूप में था, लेकिन उसको यही मान लिया जाएगा कि अब वो प्रिंसिपल का ही पेमेंट है, तुम्हारे को पैसा आ गया है।
जी। हम्म हम्म।
तो वैसा अगर हम कर देते हैं तो हमारा एकदम कोई पंद्रह सौ करोड़ रुपया कम हो जाता है।
अच्छा।
फिर उसमें कुछ और चार सौ करोड़ ऐसा है जो लोगों के पास जितना उनको जाना था, मतलब उनका प्रॉफिट ज्यादा गया, जैसे उन्होंने सौ रुपया जमा किया था तो एक सौ बीस गया है उनके पास, ठीक है।
जी।
तो अगर ऐसे लोगों से वापस लिया जाए
हम्म हम्म।
तो हमें चार सौ करोड़ और मिलता है।
जी हाँ। ओके।
फिर अगर वो भी लिया जाए तो फिर ऐसा बनेगा, तब हमें कोई हजार करोड़ ही वापस देना पड़ता है, ठीक है।
जी।
तो हजार करोड़ में अब हम चार सौ साढ़े चार सौ का प्रॉपर्टी अगर ये सोच के चलें कि पक्का हो जाए तो हम कह में पैंतालीस पचास परसेंट आ जाता है।
हम्म हम्म।
और उसमें भी अगर कोर्ट ये आदेश देता है, क्योंकि ये सब बातें कोर्ट ही देगा आदेश, क्या करना है क्या नहीं, और अगर कोर्ट ये आदेश देता है कि नहीं जो छोटे इन्वेस्टर्स थे इनमें से भी पहले उनका आप क्लियर कर दीजिए या उनका ज्यादा प्रपोर्शन में क्लियर कर दीजिए तो उनको ज्यादा मिल जाएगा, ठीक है।
जी हाँ जी जी। हम्म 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 हम्म।
तो ये पॉसिबिलिटीज हैं, ये अभी कोर्ट में जाएंगी।
जी हाँ।
तो अब हमारी उम्मीद क्या है कि ये जो कोरोना लॉकडाउन में हाई कोर्ट वगैरह सब बंद हो गया था, तो जो स्पेशल कोर्ट बनना है अलग से डेजिग्नेटेड जज बना के, वो भी चालू होना है।
हम्म। जी।
तो जब वो बैठेगा और वो डेली हियरिंग चालू करेगा तो थोड़ा हमारे केसेस में तेजी आ जाएगी,
हम्म हम्म हम्म।
तो तब इस तरह के मामले डिसीजन थोड़ा फास्ट होंगे।
जी सर।
बाकी हमने बताया लोगों को कि भाई, क्योंकि हर तरह के इस तरह के सवाल आते हैं कि भाई कितना मिलेगा, ऐसे मिलेगा कि वैसे मिलेगा, तो मैंने बताया कि ये सब पॉसिबिलिटी है, लेकिन ये सब कोर्ट के हाथ में है।
जी हाँ हाँ हाँ।
अब अगर हम कहें कि छोटों को दे देंगे तो बड़ों का साथ अन्याय है,
तब ये कोर्ट फाइनल सर डिसीजन लेगी कि किस आधार पे किया जाए।
किस आधार पे?
जी हाँ सर।
कोर्ट जब डिसीजन लेगा तो दोनों पार्टियों का सुनेगा, भाई बड़े लोगों का भी सुनेगा, फिर एक डिसीजन लेगा कि भाई ठीक है ये जस्ट डिसीजन है, ऐसा ही करेंगे, है ना।
जी जी सर। तो सर आप यही, इसीलिए मैं आपको डिस्टर्ब कर रहा था कि लोगों के अंदर कंफ्यूजन बहुत था, तो आपने अभी क्लियर कर दिया। तो लास्ट में क्या संदेश देंगे सर?
नहीं ऐसा कोई और मैं क्या बताऊं, ऐसा तो कोई और संदेश, ऐसा कोई चीज नहीं जो आपके जो अभी जो आए डिटेल पूछा तो वो बता दिया, बाकी तो बात करेंगे अभी तो।
जी हाँ। तो लोगों को यही लोगों को यही कहा जाए कि जब तक कुछ नया इन्फॉर्मेशन आपके तरफ से नहीं आता है, ठीक है ना, तब तक लोग इधर उधर की बातों पे ना जाएं।
जी हाँ, वो तो बिल्कुल है, वो तो हम शुरू से ही कह रहे हैं और वो बिल्कुल बेफिक्र रहे कि ऐसा नहीं होगा।
जी जी।
अगर कॉल करा जाएगा तो बाकायदा उनको अलग अलग मीडिया से मालूम होगा, ये नहीं कि कोई इंटरप्रेट, एक बाकायदा एक,
हाँ, ऐसा ऐसा नहीं होगा कि किसी को पता चले और किसी को ना पता चले, हर माध्यम को यूज़ किया जाएगा इंफॉर्मेशन देने के लिए।
और फिर एक डेट बताई जाएगी उसमें कि भाई तीस जून या पंद्रह जून से पंद्रह जुलाई तक, क्योंकि एक महीना, अब जो परसों अखबार में खबर है उसमें कहीं पे भी ऐसा डेट नहीं है कि कब शुरू हो रहा है कब खत्म हो रहा है, ठीक है ना।
जी। हाँ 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 हाँ।
तो लोग जो हैं, हम समझ सकते हैं कि बेचैनी और उसका, लेकिन जो है कि भाई कहीं पे भी कोई क्लेम के बारे में हम बात करें उसको ये ना समझ लें कि अर्जी बुला रहे हैं, तो, तो अलग अलग सवालों के अलग अलग जवाब देने हैं।
जी जी हाँ जी हाँ, ठीक है जी सर।
जी
तो thank you so much sir time देने के लिए।
जी शुक्रिया।
Thank you sir. Thank you thank you.
Please subscribe to our channel to watch the Indian Media Book videos and press the bell icon for notifications.